What is up everybody. तो यार हम लोगों ने बात की काफ़ी चीज़ों के बारे में और यहाँ पर मैं आप लोगों से बात करना चाहूँगा गेट और Post Request के बारे में। अब ये गेट रिक्वेस्ट और Post Request में क्या डिफरेंस होता है और यार हमको चिंता क्यों करनी चाहिए इन सब चीज़ों की, ये मैं ये बात करना चाहूँगा, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं कि यहाँ पर एच टी एम एल देख कर आए हुए हैं और इसमें कोई गलत नहीं है यार। एच टी एम एल के बाद आप डायरेक्ट Python Django सीख रहे हैं एज अ बैकएंड, तो मेरी पूरी जिम्मेदारी बनती है कि आप लोग को बताना कि गेट रिक्वेस्ट क्या होती है, Post Request क्या होती है और ये किस तरह काम करती है और कौन सी कब इस्तेमाल करनी है। तो देखो बेसिक सी चीज़ बताता हूँ। मान लो आप youtube.com बना रहे हो, ठीक है। अब youtube.com में मान लो आपको सर्च, आप चाहते हो कोई सर्च करे CodeWithHarry, ठीक है, CodeWithHarry, तो आप चाहोगे, आप इंटेंशनली चाहोगे कि कोई इंसान ये यूआरएल कॉपी करके वापस इसको खोलकर वापस से उसी पेज पे पहुंच जाए, क्योंकि ये सिर्फ एक सर्च पेज है। अगर आप शेयर करना चाहते हो ये सर्च पेज, आप देते हो अपने दोस्त को कि भाई ये पेज पे जाकर तो ये वाला पेज जो है खोल ले, तो आप अपने किसी दोस्त को देना चाहते हो तो आप ये चाहोगे कि वो इस तरह खुल जाए यूआरएल वापस से। लेकिन मान लो कि आप एक ऐसी रिक्वेस्ट मारना चाहते हो जो कि आपका पासवर्ड अपडेट कर देती है। अगर आप इस तरह के पैरामीटर्स यूआरएल में भेजोगे, यानी कि एज अ गेट रिक्वेस्ट भेजोगे, यानी कि जो हम अभी तक करते आ रहे थे उसकी तरह भेजोगे, तब यार आप दिक्कत में पड़ सकते हो। मैं आपको बताता हूँ क्यों। तो मैं एक काम करता हूँ, अपनी जो मेरी टेक्स्ट ट्यूटोरियल्स वाली Flask ऐप है कोलन एट थाउजेंड पर जो मैंने पोस्ट की हुई है, होस्ट की हुई है, ऑटोमेटिकली ये एट थाउजेंड पोर्ट यूज़ करता है एनीवेज। तो क्या है कि ये बूटस्ट्रैप से सारा डेटा लेकर आ रहा है, मैंने पहली बार अभी खोला हुआ है नई गेस्ट विंडो। तो अभी क्या है कि अगर आप लोग किसी का पासवर्ड अपडेट कर रहे हो, मान लो यहाँ पर क्या होगा, अगर आप गेट रिक्वेस्ट में बोल रहे हो new password is equal to this, तो यार एक बहुत बड़ा झमेला हो सकता है, क्योंकि अगर किसी भी तरह गलती से उस बंदे ने रिलोड कर दिया या फिर वो यूआरएल किसी और को दे दिया या फिर वो यूआरएल उसका किसी ने चुरा लिया, तब कितनी बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। इसलिए हम चाहते हैं, अब देखो सिक्योरिटी की बात मैं भी यहाँ पर नहीं करना चाहूँगा, क्योंकि यूआरएल चुरा लिया वाली बात जो है वो तो आ, और भी तरीके होते हैं। अगर मैं सिक्योरिटी की बात करूँ, अगर मैं साइबर सिक्योरिटी की बात करूँ, इनक्रिप्शन होता है, CSRF token होता है, ये सारी चीज़ें मैं कभी और कवर कर दूंगा। और उसी के साथ साथ हमारा क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग होता है जो कि एक बहुत बड़ा अटैक है। उसमें क्या होता है कि कोई भी जावास्क्रिप्ट इंजेक्ट कर देता है आपके पेज में और आप क्या करते हो, उसको एग्जीक्यूट कर देते हो गलती से, और वो क्या करता है उस जावास्क्रिप्ट में लिख देता है कि मुझे कुकीज़ दे दो, या फिर मुझे जो है कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन दे दो जो कि कॉन्फिडेंशियल है, या फिर पासवर्ड दे दो, या फिर कोई भी चीज़ ऐसी है जो कि यार यूज़र का डेटा तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना, तो थोड़ा सा भी डेटा लीक नहीं होना चाहिए। तो कोई अपने सर्वर पर अगर Post Request या गेट रिक्वेस्ट डेटा भेजने लगे तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन मैं भी यहाँ पर उस सब चीज़ों की बात नहीं करूँगा, मैं सिंपल Post Request की बात करूँगा कि गेट क्या होता है, पोस्ट क्या होता है। अगर जितना डेटा मैं भेज रहा हूँ सर्वर को, अब मैंने आपको बोला था कि अगर मैं यहाँ पर ये टेक्स्ट ट्यूटोरियल्स डॉट इन में बैठा हुआ हूँ, टेक्स्ट ट्यूटोरियल्स को छोड़ देते हैं, मान लो यूट्यूब डॉट कॉम पर बैठा हुआ हूँ, मैंने CodeWithHarry पे क्लिक किया तो मैंने यूट्यूब के सर्वर से कहा, यूट्यूब के सर्वर मुझे CodeWithHarry चैनल का होम पेज दे दे। उसने कहा ठीक है भाई, ये रहा यूट्यूब का CodeWithHarry का चैनल का पेज, ये लो इसकी एच टी एम एल।
तो इसने क्या किया, मुझे ये दिया, ये जो यहाँ पर आपको दिख रहा है व्यू पेज सोर्स करके। अब मैंने अपने गूगल क्रोम से कहा, गूगल क्रोम भाई ये तो मुझे समझ में आता नहीं, मैं एक इंसान हूँ, तो एक काम करो मुझे ज़रा इसको सही से दिखाओ। गूगल क्रोम ने कहा ठीक है ये लो, ये ले लो। मैंने कहा हाँ यार अब बहुत बढ़िया है। और उसी के साथ साथ मैंने गूगल क्रोम से कहा कि मैं तुम्हें माउस और कीबोर्ड से कुछ इनपुट दूंगा, तो यार ज़रा उस पर रिएक्ट करना अच्छे से, अगर मैं स्क्रॉल करूँ तो नीचे आ जाना। गूगल क्रोम बोलेगा ठीक है भाई कोई टेंशन वाली बात नहीं है, एकदम क्लिक व्लिक करो। और कहीं मैं क्लिक करूँ तो वापस से रिक्वेस्ट भेज देना यूट्यूब के सर्वर को। अगर जैसे मैं वीडियो पे क्लिक करूँ तो यूट्यूब के सर्वर से कहना कि भाई वीडियो वाला पेज ला दे। ये सारा का सारा गेट रिक्वेस्ट में हो रहा है, क्योंकि सारा इन्फॉर्मेशन जो कि मैं दे रहा हूँ यूट्यूब के सर्वर को मैं यूआरएल के थ्रू दे रहा हूँ। मैंने चैनल आईडी दी यूआरएल के थ्रू, मैंने वीडियोस दिया यूआरएल के थ्रू, मैंने कोई और इन्फॉर्मेशन दी ही नहीं, ठीक है। तो मेरे यूआरएल बार में मुझे वो सारी जानकारी दिख रही है जो कि मैंने यहाँ पर दी। लेकिन अगर मैं मान लो अपना पासवर्ड चेंज कर रहा हूँ और ओल्ड पासवर्ड न्यू पासवर्ड, क्या मैं यूआरएल में डाल के भेजूंगा? ऑब्वियसली नहीं यार, मैं यूआरएल में डालकर नहीं भेजूंगा। मैं चाहूँगा कि अलग से कुछ डेटा जाए रिक्वेस्ट के साथ, और ये होता है Post Request की मदद से। तो Post Request क्या करता है, मैसेज बॉडी में कुछ एडिशनल डेटा भेजता है सर्वर को। लेकिन क्या होता है कि जो डिफ़ॉल्ट हमारा बिहेवियर होता है फॉर्म का, वो गेट होता है। तो अगर आप एक फॉर्म टैग इस्तेमाल कर रहे हो एचटीएमएल के अंदर और आप कुछ दे नहीं रहे हो उसको, जैसे कि मान लो आपने लिखा हुआ है फॉर्म से वो method is equal to post नहीं लिखा है, तो मेथड गेट ही लेगा। अब जैसे कि इस केस में हम लोग देखें अपनी टेक्स्ट ट्यूटोरियल्स वेबसाइट के केस में, अगर मैं दिस इज़ माई नेम लिखूँ और उसके बाद यहाँ पर रिमूव पंक करके एनालाइज टेक्स्ट करूँ, तो देखो दिस इज़ माई नेम मुझे यूआरएल में दिख रहा है, मुझे remove punk is equal to on भी दिख रहा है। तो हो सकता है कि मैं नहीं चाहूँ इसको यूआरएल में दिखाना, मैं चाहता हूँ कि सारा का सारा मैसेज बॉडी के साथ जाए डेटा, जितना भी डेटा जा रहा है। अब यहाँ पर क्या है, जो हमारी गेट रिक्वेस्ट होती है उसकी यूआरएल की भी लिमिट होती है, जो आपने यूआरएल की लेंथ है उसकी लिमिट होती है। तो क्या होगा कि आपकी रिक्वेस्ट ब्लॉक कर दी जाएगी अगर आपने बहुत सारा टेक्स्ट भेज दिया। और हमारी टेक्स्ट यूटिल्स की जो वेबसाइट है वो रिलाई इस चीज़ पे करती है। अगर मान लो मैं यहाँ पर प्रोग्रामिंग का विकीपीडिया खोल लूँ, यार मेरी मर्जी है मैं खोल सकता हूँ प्रोग्रामिंग विकीपीडिया मैं यहाँ पर खोल दूँ और उसके बाद मैं यहाँ पर कंप्यूटर प्रोग्रामिंग करूँ, और मान लो ये जो टेक्स्ट यूटिल्स है ये हमारा करोड़ों का प्रोजेक्ट है, ठीक है। अगर आप एक प्रोग्रामर हैं आपको ये सब सोच लेके काम करना पड़ेगा। और एक और बात मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप लोग प्रोग्रामर हैं, अगर आप लोग प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, वेबसाइट प्रोग्राम कर रहे हो, देखो बैकएंड लिख रहे हो, प्रोग्रामर हो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ एचटीएमएल में ही करते हैं काम सिर्फ। अगर आप लोग किसी भी बैकएंड की लैंग्वेज को इस्तेमाल कर रहे हैं, एक बात को ध्यान रखना अपने दिमाग में, आप ऐसा सोचना कि जब आपकी वेबसाइट लाइव होगी तो बड़े-बड़े अटैकर्स उस पर अटैक करेंगे, तो वो चीज़ सोच लेकर आपको वेबसाइट बनानी है। तो आपको अपनी वेबसाइट को सेफ रखना पड़ेगा, सेफ्टी जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब मैं यहाँ पर मान लो इसको कंट्रोल we कर देता हूँ, मैंने सब पेस्ट कर दिया, इतना बड़ा डेटा मैंने पेस्ट कर दिया यहाँ पर, ठीक है। अब मैं एनालाइज टेक्स्ट पे क्लिक करूँगा, एनालाइज टेक्स्ट पे देखो अभी तो मुझे ये सारा डेटा यहाँ पर मिल चुका है, लेकिन क्या ज़रूरी है मुझे डेटा सारा मिलता? मेरा डेटा जो है ब्लॉक भी हो सकता था, ठीक है, क्योंकि गेट रिक्वेस्ट की लिमिट होती है। अब कुछ सर्वर होते हैं वो हैंडल कर लेते हैं बड़ी बड़ी जो पैरामीटर्स हैं वो भी, लेकिन लेकिन कोई सर्वर होते हैं वो नहीं करते हैं हैंडल बड़े बड़े डेटा को। तो उसमें क्या है कि आप लोग को बहुत ज़्यादा आ, अपने आप को देखो यहाँ पर देखो error response, error code 414, message you request U R I too long. तो यार मैं इस तरह के एरर्स नहीं चाहता मेरे कस्टमर्स देखें, अगर मैं एक अच्छी वेबसाइट बनाना चाहता हूँ तो। तो हमें इस तरह के डेटा को Post Request के साथ भेजना पड़ेगा। तो चलो आ जाते हैं Post Request पर, बात करते हैं Post Request किस तरह मारी जाती है। देखो यहाँ पर ये सारा डेटा आ गया, कोई बात नहीं। मुझे सिंपली करना क्या है, अपने views डॉट पी वाई में जहाँ पर मैं request dot get dot get कर रहा था वहाँ मैं अब करूँगा request dot post dot get, ठीक है। और मैं क्या करूँगा, index dot H T M L में जाके अपना मैं क्या करूँगा, जो मेरा फॉर्म था मैं अपने फॉर्म को ढूंढ रहा हूँ अभी यहाँ पर, मैं फॉर्म का जो मेथड है वो क्या कर दूंगा, पोस्ट कर दूंगा। तो जहाँ method is equal to get था, ये मुझे लिखने की ज़रूरत नहीं थी यहाँ पर, ये बाय डिफॉल्ट गेट होता है। लेकिन मैं अभी क्या कर रहा हूँ, इसको पोस्ट कर रहा हूँ, कंट्रोल एस से सेव करूँगा इसको, और मैं काम करूँगा यार, मैं अपने सर्वर को स्टार्ट करूँगा। मैं सर्वर को रीस्टार्ट कर देता हूँ यहाँ पर। सर्वर को रीस्टार्ट करने के बाद मैं जाऊँगा अपनी वेबसाइट पर, बैक करूँगा, इसके होम पेज पर जाऊँगा फिर से, और अभी यहाँ पर लिख दूंगा दिस इज़ माई नेम करके कुछ भी लिख दूंगा और कुछ ऐसे ऐसे लगा दूंगा। अब एनालाइज टेक्स्ट करूँगा तो यहाँ पर जो है प्रॉब्लम आ रही है। अब जेंगो जो होता है ना वो बाय डिफ़ॉल्ट CSRF को मद्देनज़र रखता है और आपको जो है प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। मैं आप लोगों को बताता हूँ इसका क्या मतलब है। CSRF का मतलब होता है क्रॉस साइट रिक्वेस्ट फोर्जरी, और क्रॉस साइट रिक्वेस्ट फोर्जरी का मतलब ये है, जैसे मान लो कि आप यूट्यूब डॉट कॉम चला रहे हो और मान लो आ, कोई भी इंसान जो है आ, एक वीडियो को डिलीट करना चाहता है, या फिर मान लो आप Facebook डॉट कॉम चला रहे हो, मान लो आप ये टेक्स्ट यूटिल्स ही चला रहे हो, मान लो Facebook पे मैं अपना अकाउंट डिलीट करना चाहता हूँ और उसके लिए मैंने एंड पॉइंट बनाया हुआ है कि कोई भी स्लैश डिलीट पे अगर Post Request मारेगा या फिर गेट रिक्वेस्ट मारेगा तो अकाउंट डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो कोई Facebook dot com slash delete पे जाएगा तो अकाउंट क्या होगा, डिलीट हो जाएगा, ठीक है। अब अगर मान लो मैंने अपने इस फॉर्म में, जो मेरी टेक्स्ट यूटिल्स की वेबसाइट है उसके फॉर्म में मैंने क्या किया, एक्शन इज इक्वल टू लिख दिया W W W dot Facebook dot com slash delete और मैंने इसको होस्ट कर दिया इस वेबसाइट को। मेरी बात ध्यान से सुनना, मैंने क्या किया, एक्शन में लिख दिया Facebook dot com slash delete और इसको होस्ट कर दिया। अब क्या होगा, अब मान लो मैंने, कोई आएगा यूज़र मेरी वेबसाइट पे, बोलेगा ठीक है भाई, ज़्यादातर लोग अपने Facebook अकाउंट में तो लॉगिन होते ही हैं, आएगा बोलेगा ठीक है भाई एक काम करते हैं, दिस इज़ माई नेम लिखा हुआ है, रिमूव पंक करते हैं। जैसे ही वो एनालाइज टेक्स्ट पे क्लिक करेगा उसका Facebook अकाउंट डिलीट हो जाएगा। अरे ये तो बड़ी खतरनाक चीज़ हो गई यार। तो इस ये एक सिक्योरिटी लूप होल हो गया। तो इस चीज़ से बचाने के लिए जेंगो क्या करता है, आपकी वेबसाइट पे कोई इस तरह का अटैक ना कर दे, आपको एक CSRF token देता है। अब ये CSRF token क्या होता है, CSRF token एक प्रॉमिस होता है कि जो रिक्वेस्ट आ रही है वो आप ही की वेबसाइट से आ रही है, कोई दूसरा मैलिशियस वेबसाइट कोई आपकी वेबसाइट पर रिक्वेस्ट नहीं मार रही है। इसीलिए CSRF की फुल फॉर्म में क्रॉस होता है, क्रॉस साइट रिक्वेस्ट फोर्जरी। अब यहाँ पर आप लोग को ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है, आपकी वेबसाइट पर कोई ऐसा अटैक नहीं मारेगा, लेकिन आप लोग CSRF token को सेट कर दें। तो आपको सिंपली करना क्या है, आपको ये लगा देना है C R S F, C S R F token. तो ये कह रहा है in the template there is a CSRF token template tag inside each post form that targets an internal URL। तो आप लोग को सिंपली करना क्या है, खोलना है अपने इसको इंडेक्स में जाना है और फॉर्म के अंदर डाल देना है C S R F token. Control S से सेव करूंगा इसको। अब मैं आऊँगा वापस से अपनी टेक्स्ट ट्यूटोरियल्स वेबसाइट में, सिर्फ दिस लिखूंगा अभी यहाँ पर आपको दिखाने के लिए। ये देखो अभी एरर आ रहा है, लेकिन अभी हम इसको ठीक करेंगे, टेंशन मत लेना, इसको हम ठीक करेंगे। तो यहाँ पर क्या है कि सी एस आर एफ वाली चीज़ से हम बच चुके हैं। तो आप लोगों को सिंपली करना क्या है, सी एस आर एफ टोकन का ये लगा देना है। इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करते हैं अभी, चलते हैं अपनी जेंगो डेवलपमेंट पर। लेकिन ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी यार, इसलिए मैंने बताया। आप लोगों में से कई लोगों को बोर लगी होगी ये चीज़, लेकिन यार मैं इस सिक्योरिटी का वीडियो नहीं बना रहा हूँ, साइबर सिक्योरिटी की सीरीज़ कभी और आपको चाहिए होगी तो ज़रूर बना के दूंगा। लेकिन अभी सिंपली मैं क्या करूँगा, व्यूज़ डॉट पी वाई में आऊँगा और ये देखूँगा कि मेरा जो डी जे टेक्स्ट है वो प्रिंट हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो, तो देखो डी जे टेक्स्ट तो प्रिंट हो रहा है, लेकिन मैंने यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, remove punc equals to equals to on लिखा हुआ है। अब क्या है कि रिमूव पंक भी ऑन नहीं था, फुल कैप्स भी ऑन नहीं था, अब कुछ ऑन था ही नहीं, तो उसने एंड में आके यहाँ पर मुझे एरर थ्रो कर दिया। अब मैं इसको कैसे ठीक करूँगा, मैं देखता हूँ प्रॉब्लम क्या आ रही है। अब रिमूव पंक को भी मुझे पोस्ट करना पड़ेगा यार, यहाँ पर प्रॉब्लम ये आ रही है। तो जितने भी गेट हैं सबको मैं एक एक करके पोस्ट से रिप्लेस कर रहा हूँ यार। आप लोग कंट्रोल एफ वगैरह यूज़ कर लो, पाईचार्म का टूल, लेकिन यार मैं तो कभी-कभी आलसी हो जाता हूँ कंट्रोल एफ वगैरह इस्तेमाल करने में। तो इसको मैं कंट्रोल एस करूँगा अभी, इसको रिफ्रेश करूँगा वापस, और रिफ्रेश करने के बाद मैं यहाँ पर लिखूँगा प्लीज़ रिमूव माई पंक्स, और मैं यहाँ पर ऐसे ऐसे कर दूँगा, पंक्चुएशन कुछ लगा दूंगा। यहाँ मैंने कुछ गलती से पंक्स लगा दी हैं, रिमूव पंक्चुएशन करूंगा, एनालाइज टेक्स्ट करूंगा, देखो मेरा काम हो गया है। और इस बार यूआरएल देखो कितना क्लीन दिख रहा है। तो मैं चाहता हूं कि मेरा यूआरएल इस तरह दिखे, इसलिए मैं Post Request की मदद से क्या करूंगा, अपने डेटा को भेजूंगा। इसी के साथ साथ मैं और चीज़ें भी चेक कर लेता हूँ कि यार अगर मैं अपर केस करना चाहूँ तब काम हो रहा है या नहीं हो रहा है। हाँ बिल्कुल अपर केस भी चल रहा है हमारा। न्यू लाइन रिमूवर चल रहा है क्या? लेकिन न्यू लाइन रिमूवर इस बार नहीं चल रहा है यार, पता नहीं क्यों। तो यार अगर मैं अपनी टेक्स्ट ट्यूटोरियल्स वेबसाइट में आऊँ और मैं लिखूँ this is a new line और रिमूवर कर दूँ और न्यू लाइन रिमूवर पे आऊँ तो यार न्यू लाइन तो रिमूव ही नहीं हो रही है। तो उसकी प्रॉब्लम ये है कि हमें न्यू लाइन कैरेक्टर के साथ साथ एक कैरेज रिटर्न भी चेक करना पड़ेगा। अभी कैरेज रिटर्न क्या होता है इसके बारे में मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, लेकिन मैं सिर्फ इतना बताऊँगा कि जो न्यू लाइन होते हैं नेटवर्क में न्यू लाइन कैरेक्टर को ट्रांसपोर्ट करने के लिए एक बैकस्लैश एन और बैकस्लैश आर दोनों डाले जाते हैं, तो हमें दोनों हटाने पड़ेंगे। कंट्रोल एस एस को सेव करूंगा और जैसे ही मैं इसको रिलोड करूंगा, ये देखो यार हमारा न्यू लाइन रिमूवर काम करने लग गया है। अब इसी के साथ साथ यहाँ पर मैंने आप लोगों को एक्सरसाइज दी हुई थी, मैं चाहता हूँ सब लोग नीचे कमेंट करके बताएं किस किसने एक्सरसाइज करी है। उसी के साथ साथ यार एक्स्ट्रा स्पेसेस रिमूवर को भी चेक कर लेते हैं, एक्स्ट्रा स्पेसेस रिमूवर, ठीक है। अब मैं यहाँ पर इसको एक्स्ट्रा स्पेसेस रिमूवर को भी चेक कर लेता हूँ, एक्स्ट्रा स्पेसेस रिमूवर भी काम कर रहा है। तो यार अभी के लिए सब कुछ काम कर रहा है। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरी जेंगो की प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है तो काइंडली जेंगो की प्लेलिस्ट को ज़रूर एक्सेस कर लें। यहाँ पर जाने के बाद आपको ज़रूर से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। पूरे शुरू से वीडियोस देखोगे तभी फ़ायदा होगा। और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना अगली वेबसाइट कौन सी देखना चाहते हो। सो यार अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.